A Streetcar Named Desire by Tennessee Williams. Tennessee Williams का एक ट्रेजेडी है A Streetcar Named Desire. सबसे पहले इसके बारे में कुछ पॉइंट्स जान लेते हैं और इस टाइटल का मीनिंग समझ लेते हैं। देखिए, आप जब सड़क के किनारे होते हैं तो उसी सड़क के किनारे खड़े होकर के आप बहुत सारी कार को देखते हैं और हर जाती हुई कार को देख करके आपको ऐसा लगता है कि ये कार भी मेरी हो जाए, ये कार भी मेरी हो जाए, ये कार भी मेरी हो जाए। और यदि वो आपकी नहीं हो सकती तो कम से कम आप उस कार में बैठ कर के एक ड्राइव ज़रूर करना चाहेंगे, है ना। तो इसमें एक ऐसा कैरेक्टर है जिससे भी वो मिला, उसने उसका कार की तरह यूज़ किया, जैसे कि एक सवारी एक सफ़र तो उस पर ज़रूर किया, एक बार उसको ट्राई तो उन्होंने ज़रूर किया। तो ये कैरेक्टर कौन है और इसके इस यूज्ड एंड थ्रो वाले कैरेक्टर, यूज्ड एंड थ्रो वाली लाइफ से इसके दिमाग पर क्या प्रभाव पड़ता है, इसकी लाइफ किस प्रकार से प्रभावित होती है, वो हम यहाँ पर जानेंगे। तो कुछ पॉइंट्स जानते हैं, जैसे कि इसको 1947 में लिखा गया था और इसमें ये जेनर वाइज एक ट्रेजेडी है जिसमें कुल 11 सीन आपको देखने को मिलते हैं। यदि हम सेटिंग की बात करते हैं तो ये अपार्टमेंट नंबर 632, अपार्टमेंट नंबर 632 में, जो कि एलिजियन फील्ड अवेन्यू में है और Elysian Field Avenue New Orleans city में है और ओर्लियन सिटी लुइसियाना स्टेट्स में है। लुइसियाना स्टेट्स यूनाइटेड स्टेट्स, जिसको अमेरिका भी कहा जाता है, उसके साउदर्न रीजन, दक्षिणी हिस्से में है। यदि हम इसकी थीम की बात करते हैं तो इसमें आपको इनेबिलिटी टू ओवरकम रियलिटी, कई बार क्या होता है कि रियलिटी इतनी कठोर होती है कि उसके कठोरता के कारण दिमाग के ऊपर इतना निगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है कि हम उस निगेटिविटी से, उस डिप्रेशन से, उस शोषण से जो हमारे दिमाग पर निगेटिव प्रभाव पड़ता है उससे हम बाहर नहीं आ पाते। तो यहाँ पर एक चीज़ आपको देखने को मिलेगी, the relationship between sex and death, sex और डेथ के बीच का संबंध क्या है, ट्रूथ वर्सेस इल्यूजन, वास्तविकता और कल्पना के दोनों के बीच में जो एक कन्फ-, जो एक कंपैरिजन है वो दिखाया गया है। रिप्रेशन, दमन या शोषण दिखाया गया है। डिपेंडेंस, दूसरों पर निर्भरता दिखाई गई है। क्लास डिफरेंसेस, मतलब जो ऊपर नीचे वाला सिस्टम होता है, रिच एंड पुअर वाला होता है, वो वाला यहाँ पे सिस्टम दिखाया गया है। होमोसेक्सुअलिटी दिखाई गई है। डिज़ायर, इच्छा पूर्ति करना दिखाया गया है। एंड प्योरिटी और सच्चाई, हकीकत, सुंदरता को यहाँ पे निगेटिविटी के साथ कंपेयर करके दिखाया गया है।
Major characters of A Streetcar Named Desire, main characters कौन कौन से हैं इस ट्रेजेडी में? सबसे पहले हैं ब्लांचे ड्यूबियोस, जो कि स्टेला की बड़ी बहन है, फ्रेजाइल है, काफ़ी कमज़ोर हो चुकी है, सेल्फ डेल्यूडेड, डिल्यूजन में रहती है, एक कल्पना भरे जगत में रहती है, प्रोटागोनिस्ट और इस ट्रेजेडी की मुख्य किरदार है। स्टेनली कोवाल्स्की, ये स्टेला, स्टेला कौन है? ब्लांचे की सिस्टर है और स्टेनली स्टेला के हस्बैंड है। हार्ड वर्किंग क्लासमैन, काफ़ी हार्ड वर्किंग पर्सन है। स्टेला कोवाल्स्की, स्टेला कोवाल्स्की स्टेनली की वाइफ है। Blanche's passionate down to earth sister और ब्लांचे की बहन है। हेराल्ड मिचेल, जिसको मिच भी कहा जाता है, ये स्टेनली का सेंसिटिव फ्रेंड है एंड पोकर प्लेयर, और ये पोकर खेलता है। यूनिस ए वाइट वुमेन, एक सफ़ेद रंग की औरत है, मतलब वाइट औरत है, एंड स्टेलाज अपस्टेयर नेबर, और स्टेला की, स्टेला के ऊपर वाले फ्लोर पर रहने वाली एक नेबर है। स्टीव यूनिक्स हस्बैंड, ये यूनिस का हस्बैंड है, इसका जो लेडी ऊपर वाले फ्लोर पर रहती है उसका हस्बैंड है। एंड स्टेनली पोकर फ्रेंड, और स्टेनली के, स्टेनली का पोकर फ्रेंड, मतलब ये सब मिलकर के साथ में पोकर खेलते हैं। पाब्लो स्टेनलीज फ्रेंड, ये भी स्टेनली का दोस्त है एंड पोकर प्लेयर, और ये भी पोकर खेलता है। अब स्टोरी को शुरू करते हैं। पूरा आपको सिस्टम समझ में आ चुका होगा। एक बार मैं फिर से बता देता हूँ, ये अकेला कैरेक्टर है, ये दोनों हस्बैंड वाइफ हैं और ये स्टैनली का दोस्त है, ये दोनों हस्बैंड वाइफ हैं और ये स्टैनली और स्टेला हस्बैंड वाइफ के घर के ऊपर वाले फ्लोर पे रहते हैं और पाब्लो भी एक पड़ोसी है। चलिए जी, Blanche Dubois arrives to visit her sister. Blanche अपनी बहन जिसका नाम मिसेज स्टेला कोवाल्स्की है उसके घर आती हैं। Who lives in a French quarter, जो एक फ्रेंच कॉलोनी में रहती है, फ्रेंच क्वार्टर में रहती है। और ये फ्रेंच क्वार्टर आपको न्यू ऑरलियंस में देखने को मिलता है। शी is shocked, उसको बड़ी हैरानी होती है by the disreputable looks of the place. Disreputable का मतलब होता है एक गंदा भद्दा सा, मतलब ये वीआईपी कॉलोनी नहीं है, ये एक नॉर्मल सी और गंदी भद्दी सी कॉलोनी है। वाइल A neighbour goes to find Stella, एक नेबर, एक पड़ोसी स्टेला को ढूँढने के लिए जाता है। Blanche looks around the apartment for a drink, और ब्लांचे ड्रिंक पीने के लिए उस अपार्टमेंट के आसपास, उस घर के आसपास ढूंढती है कि यहाँ पे ड्रिंकिंग की कुछ व्यवस्था हो सकती है कि नहीं। When her sister comes, जब उसकी सिस्टर मतलब आती है, इसका मतलब ये है कि उसकी सिस्टर अभी घर पे नहीं है और ब्लांचे वहाँ पे आई हुई है और उसका पड़ोसी उसको ढूँढने के लिए जाता है और उसकी सिस्टर जो है वो घर पर आती है। ब्लांचे क्वाइट फ्रैंकली क्रिटिसाइजेस, ब्लांचे बड़ा स्पष्ट तरीके से क्रिटिसाइज करती है, आलोचना करती है ऑफ the place, उस जगह भी जहाँ पर उसकी बहन स्टेला रहती है। सी एक्सप्लेन्स, वो कहती है that she has come for visit, वो मिलने के लिए आई है because, क्योंकि हर नर्व्स आर सैटर्ड, उसकी नर्व्स, उसकी जो नसें हैं या मसल्स है वो सैटर्ड है, वो कपकपी है। फ्रॉम टीचिंग, मतलब टीचिंग जब वो करती है, मतलब ये मतलब हुआ इसका कि ब्लांचे जो है प्रोफेशन वाइज एक टीचर है और ये जब टीचिंग करती है उससे पूरी तरह से परेशान हो चुकी है, उसकी बॉडी अब उसका साथ नहीं देती है। नोटिसिंग that, इस बात को नोटिस करते हुए, the apartment has only two rooms, उस पूरे अपार्टमेंट में केवल दो ही कमरे हैं। She has qualms about staying, उसके अंदर कुछ ठहरने जैसी सी भावना है। बट she tells, वो कहती है Stella that she can't stand being alone, कि अब बहुत हो गया, हद हो गई, क्योंकि काफ़ी लंबा टाइम हो गया उसको टीचिंग करते हुए भी और एज भी काफ़ी हो गई, अब वो अकेले नहीं रह सकती। शी एक्सप्लेन्स, वो कहती है टू स्टेला, स्टेला से मतलब अपनी बहन से, that their old ancestral home, उनका जो पुराना पूर्वजों का घर है, बैलेरेव हैज़ बीन लॉस्ट, मतलब ये उनके घर का नाम है, पूर्वजों के घर का, वो भी पूरी तरह से लॉस्ट हो चुका है, वो भी वो खो चुके हैं। ब्लांचे के बारे में मैं थोड़ा सा यहाँ पे बता देना चाहूँगा, ब्लांचे की पहले शादी हो चुकी है और उसकी कुछ बैड हैबिट्स हैं। उसको खाने पीने का कुछ ज़्यादा सही शौक़ है और उस खाने पीने के शौक़ की वजह से उसका जो भी प्रॉपर्टी थी उसके पास वो भी जा चुकी है और जो टीचिंग से थोड़ी बहुत कमाई करती थी अब उसमें भी उसका मन नहीं लगता है। वो पूरी तरह से अलोन है, उसके पास कोई गार्जियन भी नहीं है। While Stella goes to bathroom, Stella bathroom में जाती हैं। स्टैनली जो हस्बैंड है स्टेला के, एंटर्स, वो आते हैं एंड मीट्स ब्लांचे, वो ब्लांचे से मिलते हैं। ही क्वेश्चंस हर, वो उससे सवाल करता है अबाउट हर पास्ट, उसकी पास्ट लाइफ के बारे में, मतलब जो उसके जीजा जी मान सकते हैं आप।
स्टैनली ब्लांचे से क्वेश्चन करता है कि तुम अपने पास्ट लाइफ के बारे में बताइए and specially about her earlier marriage, और जो तुम्हारी पहले से मैरिज हो चुकी है उसके बारे में बताइए कि उसकी क्या सिचुएशन है, वो टिक रही है कि टूट चुकी है, क्या स्थिति है। विच अपसेट्स ब्लांचे, और ब्लांचे को अपनी पुरानी शादी के बारे में सुन करके वो दुखी हो जाती है, वो पूरी तरह से डिस्टर्ब हो जाती है, वो एक प्रकार से एजिटेट हो जाती है, परेशान हो जाती है। To the point that she feel sick, और इस बात को सुन करके वो दुखी हो जाती है। इसका मतलब ये है कि उसका जो मैरिड लाइफ है वो पूरी तरह से डिस्टर्ब हो चुकी है, उसकी फाइनेंशियल स्थिति भी ख़राब हो चुकी है, उसका सोशल स्टेटस भी ख़राब हो चुका है और उसके पास कोई रिलेटिव भी नहीं है। वो पूरी तरह से मतलब आप समझ सकते हैं कि अलोन है पूरी तरीके से। द फॉलोइंग नाइट, अगली रात को स्टेला एंड ब्लांचे दोनों बहनें प्लान टू हैव डिनर, वे साथ साथ में डिनर करने का एक प्लान बनाती हैं। आउट मतलब बाहर कहीं, है ना, घूमने जाएंगे और तो वहाँ पे डिनर करेंगे। And go to a movie, और फिर एक मूवी देखेंगे। वाइल स्टेनली, जो कि उसकी बहन का हस्बैंड है, प्लेज पोकर, वो प्ले मतलब पोकर खेलता है विद हिज फ्रेंड्स, अपने दोस्तों के साथ। बट बिफोर दे लीव, लेकिन जाने से पहले Stanley wants to know how Belle Reve was lost. Stanley को ये बात जाननी है कि बेलेरेव, बेलेरेव क्या है, जो ब्लांचे हैं उनका एंसेस्ट्रल होम है, कि वो भी उसके हाथ से निकल गया, ऐसा क्या हुआ था कि उसको अपना घर भी खोना पड़ा। ठीक है, ब्लांचे ट्राइज टू एक्सप्लेन, ब्लांचे इस बात को समझाना चाहती है। And gives him all the papers, उसको सारे पेपर्स भी दे देती है कि देखो ये ये सिचुएशन हुई थी, ये ये प्रॉब्लम आई थी, पढ़ लो देख लो, है ना। And documents pertaining to the place, सारे डॉक्यूमेंट वगैरह दे देती हैं। लेटर दैट नाइट, उस रात को बाद में, when Blanche and Stella return from their movie, जब दोनों बहनें मूवी देख करके वापस आती हैं, the man are still playing poker, और अभी भी जो ये फ्रेंड होते हैं ये सभी पोकर ही खेल रहे होते हैं। ब्लांचे मीट्स मिच, अभी मिच कौन है? मिचेल, जो कि स्टेनली का फ्रेंड है और साथ में पोकर खेलते हैं, वो उससे उसको मिलती है, देखती है। One of Stanley's friend whom seems to be more sensitive than the others, जो कि बाकी सभी फ्रेंड्स में ज़्यादा सेंसिटिव उसको दिखाई पड़ता है, मतलब ज़्यादा अट्रैक्टिव भी है एक प्रकार से। While Mitch is in the second room talking to Blanche, Mitch जो है वो दूसरे कमरे में जाकर के ब्लांचे से बातचीत करना शुरू कर देता है और स्टेनली बिकम्स एंग्री, और इस बात पे स्टेनली को गुस्सा आता है कि उसी के घर में उसी का, उसी ही की रिलेटिव, उसकी बहन की उसकी वाइफ की सिस्टर किसी गैर मर्द से या उसके दोस्त से बात कर रही है, वो भी अकेले रूम में जा करके, है ना। Over a series of incident, और वो ऐसा कई बार होता है। Specially when Blanche turns on the radio, और कई बार तो इरिटेट तब भी होता है जब ब्लांचे रेडियो को चला देती है या कुछ म्यूजिक वगैरह सुनती है। He throws the radio out the window, और इरिटेशन इतनी बढ़ जाती है कि वो उस रेडियो को ही खिड़की से बाहर फेंक देता है। हिट्स स्टेला, और यहाँ तक कि अपनी पत्नी स्टेला को भी मारपीट करता है। When she tries to stop him, जब वो उसको रोकने की कोशिश करती है, and has to be held by the other man, और दूसरे जो दोस्त वगैरह होते हैं वो भी उसको समझाने की कोशिश करते हैं, रोकते हैं। To be kept from doing more damage, और वे इसलिए रोक रहे ताकि वो अपने घर का ज़्यादा नुकसान ना करें। एक जानकारी मैं आपको दे दूं कि जो इसकी वाइफ है स्टेला, ये प्रेग्नेंट भी है, ठीक है, और ब्लैंचे अपनी बहन की प्रेगनेंसी के दौरान ही आई है कि कहीं ना कहीं वो अपनी बहन की हेल्प कर दे, क्योंकि ये एक क्रिटिकल टाइम है। लेकिन यहाँ पे तो कुछ और ही सीन बन गया है ना। Blanche takes Stella, Blanche Stella को ले जाती है एंड रन्स अप स्टेयर, और ऊपर जो रूप ऊपर सीढ़ी होती है उन पे चली जाती है। When Stanley recover, जब स्टैनली थोड़ा ठीक ठाक होता है, ही कॉल्स फॉर स्टेला, और स्टेला को बुलाता है टू कम डाउन, नीचे आने के लिए, एंड she does, और वो नीचे भी आ जाती है। द नेक्स्ट मॉर्निंग, अगली सुबह को Blanche goes to Stella, Blanche Stella के पास जाती है and tries to make her see that Stanley is an animal और is an animal, और वो स्टेला को समझाना चाहती है कि स्टैनली इतना अच्छा आदमी नहीं है, बिल्कुल जानवरों जैसा है जिस प्रकार का वो गुस्से में व्यवहार करता है। शी is shocked, उसको इस बात का झटका लगता है that Stella could have return to him, कि स्टेला भी, मतलब उनका शुरू में भी लड़ाई झगड़ा हुआ था, फिर वो चली गई थी, और स्टेला फिर भी ऐसे आदमी के पास वापस क्यों आई। बट स्टेला एश्योर्स, लेकिन स्टेला उसको विश्वास दिलाती है, भरोसा दिलाती है दैट स्टेनली वाज जेंटल, कि स्टेनली एक टाइम पे बहुत अच्छा आदमी था, कोई दिक्कत थी नहीं उसको। When he return, when she return, जब वो घर वापस आई थी, and that she loves him, और वो उससे प्रेम भी करती है। As Blanche begins describing Stanley, और ब्लांचे जब स्टैनली के बारे में और उसकी जो गलतियां हैं उनके बारे में बताना वो शुरू करती हैं, ही कम्स इन, वो अंदर आ जाता है, एंड ओवर हियर्स, और वो उनको इस प्रकार की बातें करते हुए सुन लेता है।
But doesn't say a thing, लेकिन वो फिर भी उन्हें कुछ नहीं कहता, चलो ठीक है भाई चुगली कर रही हो कर लो, है ना। तो आप इस बात से समझ सकते हैं कहीं ना कहीं उसके अंदर अच्छाई भी है, लेकिन वो इरिटेट भी होता है कि उसके घर का रिलेटिव किसी अननोन पर्सन के साथ ऐसे अकेले रूम में बात करे तो थोड़ा इरिटेशन बनता भी है। सम टाइम लेटर, कुछ टाइम के बाद, Blanche is dressing for a date with Mitch. अब जिस बात का डर था वैसा ही हुआ। ब्लांचे मिच के साथ डेट पर जाने के लिए तैयार हो रही है। शी टेल्स स्टेला, और स्टेला से बताती है that she wants Mitch, वो मिच को चाहती है because she is so tired of struggling against the world, क्योंकि अपने जीवन में संघर्ष कर करके वो परेशान हो चुकी है। अब उसे किसी का साथ चाहिए, कोई साथी चाहिए जिसके साथ वो अपना एक अच्छा टाइम स्पेंड कर सके। स्टेला अश्योर्स हर, स्टेला उसको कहते चलो ठीक है कोई बात नहीं, it will happen, उम्मीद करते हैं कि ऐसा ही हो। She leaves with Stanley, वो स्टैनली के साथ चले जाती है to go bowling just before Mitch arrives. Bowling मतलब कुछ काम धंधा होता है, उबालना होता है वैसे इसका मतलब, ठीक है। और फिर मिच आ जाता है। ए पेपर बॉय कम्स, एक पेपर बॉय मतलब एक न्यूज़पेपर वाला भी आता है। And Blanche detains him long enough to kiss him because he reminds her of her young husband. और ब्लांचे उसको किस करती है क्योंकि वो उसको उसके हस्बैंड का जैसा लगता है। कौन? वो एक लड़का जो आता है ना, तो उस लड़के को देखती है और उसको अचानक से किस कर डालती है, क्योंकि उसको देख करके, उस लड़के को देख करके उसको ऐसा लगता था कि ये उसका हस्बैंड है, मतलब उसको अपने हस्बैंड जैसी फीलिंग उसमें आने लगी थी। तब आप इस बात से समझ सकते हैं कि ब्लांचे एक बहुत ही फ्रैंक टाइप ऑफ लेडी है। उसे अपनी जीवन में जहाँ से भी थोड़ा बहुत सुख मिल सकता है उस सुख को लेने में किसी प्रकार की झिझक महसूस नहीं करती। When Blanche and Mitch return from their date, जब ब्लांचे और मिच दोनों वापस आते हैं, Blanche explains to Mitch, Blanche Mitch से कहता है how much Stanley apparently hates her, कि स्टैनली तुमसे बहुत नफरत करता है। शी थिंक्स, वो सोचती है that Stanley will be her destroyer, कि जो स्टैनली है, जो उसका जीजा जी है, वही उसके जीवन में उसकी खुशियों को नष्ट करने का काम करेगा, तो वही समस्या बनेगा। क्योंकि स्टैनली मिच और ब्लांचे को साथ देख करके आप समझ सकते हो खुश है ही नहीं।
और रीज़न ये भी है क्योंकि स्टेनली को ब्लांचे की पास्ट लाइफ के बारे में पता है, हल्का फुल्का भाई एक ही परिवार से संबंध रखते हैं तो कुछ ना कुछ तो उसको पता ही होगा, और वो मिच को बता देगा, जिससे मिच का अट्रैक्शन ब्लांचे के लिए कहीं ना कहीं कम हो सकता है, उसका जो प्रेम है, जो संबंध है वो कम हो सकता है। इसलिए स्टेनली को वो भी समझती है कि डेंजर तो है। How once she was married to young boy, उसकी एक यंग लड़के से शादी हुई थी, whom she later discovered with an older man, और बाद में उसको पता चला था कि वो लड़का जो है जिससे उसकी शादी हुई थी। अब आप समझ सकते हो कि ब्लांचे ने पहली शादी भी अपने से कम उम्र के लड़के के साथ की थी, है ना। मतलब आप समझ सकते हैं बिल्कुल फ्रैंक है, इसमें उसको किसी सामाजिक सिस्टम की कोई परवाह ही नहीं है। और मुझे ऐसा लगता है कि उसने कोई भी सिस्टम फॉलो नहीं किया, इसलिए उसके जीवन में सब कुछ अनसिस्टमेटिक हो गया, सब डिस्टर्ब हो गया। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सोसाइटी की सारी बातों को एज it is accept कर लेना चाहिए, पर मैं कहता हूँ कि जो चीज़ें जीवन में व्यवस्था लाती हो, डिसिप्लिन लेकर के आती हो, उनको जीवन में ज़रूर स्वीकार करना चाहिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब इसके जीवन में डिसिप्लिन नाम की कोई चीज़ ही नहीं है और इस इनडिसिप्लिन की वजह से इसके लाइफ में सब कुछ डिस्टर्ब हो चुका है। अब ये लड़का जिससे इसने शादी की, ये भी बहुत बड़ा कलाकार है, क्योंकि इसके फिजिकल संबंध एक बुजुर्ग व्यक्ति के साथ, एक बूढ़े व्यक्ति के साथ, मतलब यहाँ पे आपको जो इंट्रोडक्शन में बताया गया था होमोसेक्सुअलिटी, होमोसेक्सुअलिटी का मतलब होता है जब लड़का लड़के के साथ फिजिकल रिलेशनशिप बनाए और लड़की लड़की के साथ फिजिकल रिलेशनशिप बनाए। तो यहाँ पे जो पहला पार्टनर था इसका, वो भी ठीक ठाक आदमी नहीं था। ठीक है जी, आगे चलो। Later discovered with him an older man, ये यहाँ तक हमने कर लिया। लेटर that night, उस रात को बाद में, her young husband killed himself as a result of harsh remark, और जो उसके हस्बैंड थे उन्होंने खुद को ही मार डाला था, मतलब सुसाइड कर लिया था, क्योंकि हार्श रिमार्क, हार्श रिमार्क का मतलब होता है कि ब्लांचे जो उसकी वाइफ थी उसने उसको इतनी गंदी भद्दी बातें कही कि जिसकी वजह से उसको सुसाइड तक करनी पड़ी। उल्टा सीधे बोली और वो पूरी तरह से मतलब टूट गया और उसने सुसाइड कर लिया। Mitch tells Blanche, Mitch Blanche से कहता है that they both need each other, कि उनको एक दूसरे की आवश्यकता है, मतलब उनको एक दूसरे के साथ रहना ही चाहिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए।
It is later in mid September, लगभग आधे सितंबर, मतलब 15 सितंबर के आसपास की बात है। Stella is preparing a birthday cake for Blanche. Stella जो कि ब्लांचे की बहन है वो ब्लांचे के बर्थडे के लिए केक बना रही है। स्टैनली कम्स होम, स्टैनली घर पर आता है एंड टेल्स स्टेला, और स्टेला से बताता है that he now has the low down on Blanche. मतलब ब्लांचे के बारे में उसके जो थॉट है, जो विचार है, जितने जैसे पहले थे थे लेकिन अब उनमें भी लो डाउन, लो डाउन का मतलब होता है नीच, नीचता आ गई, मतलब एक प्रकार से आ, वो उसको अब पहले से भी ज़्यादा निगेटिव कंसीव करता है, निगेटिव बिलीव करता है, मतलब उसको और बुरे ढंग से देखता है। It seems that, ऐसा लगता है, she lived such a wild life, उसके जीवन को देख करके, मतलब ब्लांचे के जीवन को देख करके ऐसा लगता है जैसे कि उसके जीवन में एक जंगलीपन हो, एक वहशीपन हो। Wild life in Laurel that she was asked to leave the town, क्योंकि वो ल्यूरेल में भी रहती थी और आ, वहाँ से भी उसको भगा दिया गया था, उसको लीव, उसको शहर को जहाँ पे वो रहती थी उसको वहाँ से भगा दिया गया था। तो ल्यूरेल याद रखिएगा एक ऐसी जगह है जहाँ पर जो प्रोस्टिट्यूट्स होती हैं वो रहती है, उनकी एक कॉलोनी होती है, है ना। तो वहाँ पर भी उसको नहीं रहने दिया गया। तो आप समझ गए प्रोस्टिट्यूट की कॉलोनी में भी उसका इतना उपद्रव था कि प्रोस्टिट्यूट्स भी उससे परेशान हो गई थी। तो आप समझिए कि उसका पास्ट कितना वाइल्ड रहा होगा, कितना अनडिसिप्लिन रहा होगा, है ना। Even the army had referred to Blanche as being out of bounds, और आर्मी तक ने भी उसको कह दिया था कि आउट ऑफ बाउंड्स, ये तो किसी कायदे कानून को फॉलो ही नहीं करती। Stanley then tells her, Stanley फिर उसको बताता है that Mitch won't be coming over and that Blanche will leave Tuesday. Blanche को अब ट्यूसडे को जाना चाहिए on a Greyhound bus. Greyhound bus मतलब एक जगह है और उसके लिए बस उसको पकड़ लेनी चाहिए, बहुत हो गया, इतना सहन नहीं कर सकता मैं ज़्यादा, है ना। लेटर that, उसके बाद लेटर that evening, उस इवनिंग में फिर शाम को Blanche can not understand why Mitch does not come. Blanche को समझ में नहीं आता कि मिच क्यों नहीं आया। अब आप समझ सकते हो कि मिच के दिमाग में ब्लांचे को लेकर कुछ ना कुछ बात चल रही है, वो नहीं आया। After a scene between Stanley and Stella, Stanley और स्टेला के एक सीन है वहाँ पे। उसके बाद Stanley gives Blanche her birthday present. Stanley जो कि उसका जीजा है वो ब्लांचे को उसके लिए, उसके बर्थडे के लिए गिफ्ट देता है, a ticket back to Laurel.
Mississippi. और बर्थडे का जो गिफ्ट होता है वो मिसिसिपी में एक जगह है लूरेल, उसके लिए एक टिकट होता है कि ये तुम्हारा बर्थडे गिफ्ट है और गाड़ी पकड़ो और यहाँ से निकल जाओ। वाह, क्या गिफ्ट है जी। As Stanley is about to leave, जैसे ही स्टेनली जाने वाला होता है, Stella has her first labour pain. Stella मैंने आपको पहले ही बता दिया कि इसको डिलीवरी के चांसेस हैं, वो प्रेग्नेंट है, उसको लेबर पेन होने शुरू हो जाते हैं, मतलब डिलीवरी होने से पहले जो दर्द होते हैं उनको लेबर पेन बोलते हैं। And has to be taken to the hospital, और उसको अब हॉस्पिटल लेकर के जाना पड़ेगा। मिच अराइव्स लेटर, फिर कुछ टाइम के बाद मिच आ जाता है। That evening, उसी शाम को Mitch Blanche has been drinking rather heavily, Blanche ने बहुत हैवी ड्रिंकिंग की हुई है। ही कंफर्ट्स हर, वो उसको थोड़ा संभालता है विद हर पास्ट लाइफ, और जो उसके पास्ट लाइफ से, उसके पास्ट से जो उसके दिमाग पर बहुत भयंकर वाला स्ट्रेस आया हुआ है, दिमाग पर जो डिप्रेशन छाई हुई है, उस सिचुएशन में उसको थोड़ा सा कंसोल करता है, समझाता है कि चलो कोई बात नहीं, जो हुआ सो हुआ, आगे बेहतर करेंगे। At first she tries to deny it, पहले तो वो इस बात से मनाही कर देती है कि नहीं मेरे जीवन में ऐसा कुछ नहीं हुआ। But then she confesses that after the death of her young husband, कि जब से उसके हस्बैंड की मृत्यु हुई है, nothing but intimacies with strangers seem to have any meaning for her. अब ये बहुत ही मतलब क्रिटिकल सिचुएशन है, मतलब मैं इसको एक्सप्लेन करने में बड़ा दिक्कत महसूस कर रहा हूँ, लेकिन बताना पड़ेगा। जब से उसके हस्बैंड की डेथ हुई है, नथिंग बट इंटीमेसीज, मेरे जीवन में कुछ नहीं रहा, सिर्फ और सिर्फ अनजान लोगों के साथ, विद स्ट्रेंजर्स, अनजान लोगों के साथ सिर्फ और सिर्फ मैंने फिजिकल रिलेशनशिप बनाई है। मुझे वो कोई रास्ता दिखाई नहीं दिया, मुझे किसी ने सहारा नहीं दिया, मेरी कुछ समझ में नहीं आया, बस अलग-अलग लोगों, लोगों के साथ मैंने टाइम पास किया है और कुछ नहीं किया है। Seem to have any meaning to her, और इसी चीज़ में उसको थोड़ा सा सुख मिलता था, थोड़ी खुशी मिलती थी, बाकी उसके जीवन में कोई खुशी नाम की चीज़ नहीं थी। Mitch then tries to get her to sleep with him, और मिच फिर कहता है कि चलो ठीक है, जब तुम इतने लोगों के साथ सो गई हो तो अब मेरे साथ भी सो लो। क्या बात है भाई साहब, आप समझ रहे हो टाइटल क्या कहता है, A Streetcar Named Desire. सड़क पर गुजरती हुई हर कार को देखने वाला पाना चाहता है। यदि वो पाना भी, पा भी नहीं सकता तो कम से कम एक बार उसको चला करके जरूर देखना चाहता है, एक बार उसका टेस्ट लेना चाहता है।
एंड ब्लांचे डिमांड्स मैरिज, और ब्लांचे कहते हैं कि भाई ये काम तो बहुत हो गया, बहुत लोगों के साथ हो गया, अब बताओ तुम मुझसे शादी करोगे नहीं करोगे। मिच टेल्स हर, मिच उसको मिच उसको कहता है she is not good enough, कि फिजिकल रिलेशनशिप बनाने तक तो ठीक है लेकिन शादी करने लायक तुम हो नहीं। क्या बात है जी। एंड ब्लांचे स्क्रीम्स, ब्लांचे जोर जोर से रोने लगती हैं, so as to make Mitch leave, और वो कह देती है मिच कि अब तुम भी भाग जाओ, तुम्हारी भी कोई ज़रूरत नहीं है, भागो यहाँ से, जो होगा देखा जाएगा। This is harsh reality. My God, मैं तो बिल्कुल हिल गया हूँ, है ना। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ कल्पना ही है, रियलिटी में भी बहुत सारे एपिसोड्स, बहुत सारे जी लोगों के साथ, बहुत सारी औरतों के साथ, लड़कियों के साथ ऐसा होता है। लोग आते हैं, यूज़ करते हैं और छोड़ के चले जाते हैं। They don't know even the aloneness and insecurity of their life. आगे चलते हैं। लेटर that night, आगे उस रात में स्टेनली रिटर्न्स, स्टेनली आता है फ्रॉम the hospital, hospital से, to find Blanche dressed in an old faded evening dress, और वहाँ आकर के देखता है कि ब्लांचे ने एक पुरानी सी ओल्ड फेडेड पुरानी सी ड्रेस पहनी हुई है। ही टेल्स हर, वो उसको बताता है that the baby won't come before morning, सुबह होने से पहले बच्चा पैदा नहीं होगा। शी is frightened, वो थोड़ी सी डरी हुई है, टू स्टे विद हिम, अपने जीजा के साथ ठहरने में। आप समझ सकते हो क्या हो सकता है। Specially when he begins confronting her with all the lies she has told, और जब उनके बीच में बात होती है तो जितने भी झूठ उसने स्टैनली से बोले हैं, जब वे झूठ सामने आने लगते हैं, क्योंकि भाई सीधी सी बात है, मुझसे कोई गलती हुई है या मेरे जीवन का पास्ट बहुत डार्क साइडेड रहा है, तो मैं एकदम से सबको ये तो नहीं बता दूंगा ना कि मेरे पास्ट में इतना गंदा था, ये था, मेरे से इतने गंदे गंदे काम हुए थे। तो उन सबको छिपाने के लिए मैं बहुत सारे झूठ बोलूँगा ताकि मेरा प्रेजेंट पर मेरे पास्ट का प्रभाव ना पड़े। अब जब कोई पीछे ही पड़ जाए तो फिर तो भाई बताना पड़ता है ना। तो आज स्टेनली ने सारी हदें पार कर दी, आज पीछे पड़ गया, मौका भी है उसके पास। As she tries to move around him, वो चाहती है कि वो वहाँ से इधर उधर चला जाए। ही डिसाइड्स that, वो सोचता है, वो ये डिसीजन लेता है that she won't be too bad to interfere with, कि यदि मैं इसकी लाइफ में थोड़ा डिस्टर्बेंस क्रिएट कर भी दूँ तो ये कोई गलत बात नहीं होगी। After a scuffle he rapes her, और उसके दिमाग में ये बात आती है कि जिस औरत की ज़िंदगी का पूरा लाइफ डिस्ट्रॉय हो चुकी है, स्टेनली के हिसाब से, एक आदमी के हिसाब से जिस औरत की लाइफ पहले ही ख़राब हो चुकी है, यदि उसको थोड़ी बहुत और ख़राब कर भी दिया जाए तो क्या फ़र्क पड़ता है। और इस विचार को लेकर के वो उसका रेप कर डालता है। भैया कार को मिल नहीं सकती तो चला के ज़रूर देख लो, एक बार स्वाद ज़रूर ले लो। अब ये कार ऐसी है जो महंगी बहुत है, है ना। कुछ कार ऐसी होती है जो लाखों में होती है, उनको ख़रीदने का हमारा बजट तो नहीं होता। अब ये जो ब्लांचे है इसको निभा तो कोई नहीं सकता, लेकिन ड्राइविंग एक एक बार सब करना चाहते हैं। ये टाइटल स्टोरी से बिल्कुल मैच करता है, जस्टिफाइड टाइटल है। Thank you very much sir. आगे बढ़ते हैं। थ्री वीक्स लेटर, तीन हफ्तों के बाद, Stella is packing Blanche's cloth. Stella Blanche के कपड़ों को पैक कर रही है and waiting for a doctor, और एक डॉक्टर का इंतज़ार कर रही है, and an attendant to come, और एक अटेंडेंट है मतलब एक नर्स बोल सकते हैं, उसका इंतज़ार कर रही है, and take her to the state mental institution. पागल तो होनी ही थी ना, जीवन में किसी ने उसका साथ ही नहीं दिया, कोई उसका सच्चा हमदर्द बन ही नहीं सका। हर किसी ने सिर्फ मौका पाया और मौका पा करके उसको सेड्यूस किया, उसका शोषण किया, और आखिर में कहने लगे कि ये तो असामाजिक है, इसका दिमाग तो गंदा है, इसका लाइफ स्टाइल गंदा है, इसलिए इसको मेंटल हॉस्पिटल भेज दो। अब ये स्थिति पहुंच गई कि बेचारी ब्लांचे को मेंटल हॉस्पिटल में भेजने की तैयारी हो रही है। हाँ, एक और Stella refuses to believe. Stella इस बात से बिलीव करने को ही मना कर देती है कि Blanche's story that Stanley raped her, कि ब्लांचे ने स्टैनली के ऊपर आरोप लगाया है कि उसने रात को उसके साथ रेप किया था जिस दिन वो हॉस्पिटल में भर्ती थी। लेकिन स्टेला जो उसकी सगी बहन थी उसने इस बात से इनकार कर दिया कि स्टैनली ऐसा कर ही नहीं सकता, क्योंकि स्टैनली के, स्टेला के हिसाब से स्टैनली एक बहुत अच्छा हस्बैंड है, इतना अच्छा हस्बैंड है कि वो उस पर डाउट कर ही नहीं सकती। लेकिन स्टेनली कैसा है वो तो ब्लांचे बेहतर तरीके से जानती है, और चूंकि ब्लांचे ने स्टैनली के ऊपर इतना गंभीर आरोप लगाया है जो कि स्टेला के लिए असहनीय है, इसलिए उसने सोचा कि ये तो पागल हो चुकी है, कुछ भी बोल रही है, अब उसको मेंटल हॉस्पिटल भेजने की तैयारी हो रही है। ब्लांचे थिंक्स, ब्लांचे सोचती है that an old boyfriend is coming to take her on a cruise, कि उसका जो पुराने वाला जो बॉयफ्रेंड था वो उसको एक बढ़िया सफ़र पर, क्रूज़ का मतलब होता है एक बेहतरीन आनंददायक सफ़र, उसका पुराना बॉयफ्रेंड उसको एक सफ़र पर ले जाने वाला है। अब याद रखिएगा यहाँ पे एक जब इंट्रोडक्शन चल रहा था तो रियलिटी वर्सेस इल्यूशन, उसके बीच में भी कंपैरिजन किया जाएगा। रियलिटी इतनी हार्श है, इतनी कठोर है कि वो इसको कैसे भी स्वीकार कर ही नहीं सकती, वो इस बात को एक्सेप्ट कर ही नहीं सकती कि उसका हर किसी ने शोषण किया। इस दुनिया में आना उसके लिए सिर्फ और सिर्फ मतलब एक प्रकार की वहशियत का सामना करना है, इसलिए वो ख्यालों में ही खुश है, हकीकत में उसके जीवन में खुशी नाम की कोई चीज़ है ही नहीं। व्हेन द अटेंडेंट अराइव्स, जैसे ही वो अटेंडेंट आता है, शी डजेंट रिकॉग्नाइज हिम, वो उसको पहचानती नहीं है, and tries to run away, और वो भागना चाहती है। Stanley and an assistant trap Blanche, Stanley और एक दूसरा असिस्टेंट होता है, वो ब्लांचे को जा कर के पकड़ लेते हैं। द डॉक्टर अप्रोचेज, डॉक्टर भी आ जाता है, and Blanche is quite willing to go with him, और ब्लांचे ये इस बात को एक्सेप्ट कर लेती है, जस्टिफाई कर लेती है कि अब ज़्यादा हाथ पैर मारने की कोई ज़रूरत है नहीं, अब तो जाना पड़ेगा, ये लोग छोड़ेंगे नहीं। इस बात को स्वीकार करना पड़ेगा कि हकीकत ये है कि मेरा जीवन एक पागल खाना था और मेरे जीवन की जगह पागल खाना ही है और वहीं मुझे अपना पूरा जीवन जीना है। ये एक्सेप्टेंस ऑफ रियलिटी है। अब उसको बिलीव हो चुका है कि मुझे सच्चाई को स्वीकार करना पड़ेगा, मेरे जीवन में सब कुछ उथल-पुथल था और सब कुछ उथल-पुथल ही रहेगा। Having always dependent, depended on the kindness of strangers, और मुझे मेरा पहला जीवन ऐसा था कि मुझे दूसरों के ऊपर डिपेंड होकर के जीना था और आज भी मुझे दूसरों के ऊपर डिपेंड होकर के जीना है। मेरे अपने जीवन का कोई वजूद नहीं है, मेरा अपना कोई सेल्फ रेस्पेक्ट नहीं है, मेरी कोई डिज़ायर नहीं है, मैं लोगों की डिज़ायर हूँ, मेरी कोई डिज़ायर नहीं है। मैं लोगों की डिज़ायर हूँ, मेरी कोई डिज़ायर नहीं है। उम्मीद करता हूँ एक्सप्लेनेशन आपको अच्छा लगा होगा। मुझे तो एक्सप्लेनेशन करते हुए बहुत अच्छा लगा। <laughs> Well, thank you very much. Channel को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और भगवान से दुआ करते हैं कि जो इस हालात से गुजर रहे हैं रियलिटी में, भगवान उनके लिए कोई रास्ता निकाले। Thank you very much.